नमस्कार, आज हम जानेंगे जनसंख्या घनत्व के बारे में और जनसंख्या के विश्व वितरण के बारे में। जनसंख्या घनत्व किसे कहते हैं? किसी स्थान की जनसंख्या तथा क्षेत्रफल का अनुपात ही जनसंख्या घनत्व कहलाता है। इसे प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर में व्यक्त किया जाता है। इसका एक सूत्र भी है, कुल जनसंख्या भाग में कुल क्षेत्रफल, यानी किसी भी स्थान की कुल जनसंख्या को जब उस स्थान के कुल क्षेत्रफल से भाग कर दिया जाता है, डिवाइड कर दिया जाता है, तो आ जाता है जनसंख्या घनत्व। इसको एक उदाहरण के द्वारा समझते हैं कि भारत की 2011 की जनसंख्या है 121 करोड़ और भारत का कुल क्षेत्रफल है 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर। जब 121 करोड़ जनसंख्या को 32.8 लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल से हम डिवाइड करते हैं तो ये आ गया 382 प्रति व्यक्ति वर्ग किलोमीटर भारत का जनसंख्या घनत्व। इसी प्रकार से सभी महाद्वीपों के क्षेत्रफल और वहाँ की जनसंख्या के आधार पर महाद्वीपों का जनसंख्या घनत्व निकाला गया है, जिसको हम यहाँ एक टेबल के द्वारा आपको दिखा रहे हैं कि एशिया का जनसंख्या घनत्व 141.6 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, अफ्रीका का 40 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, यूरोप 33.4 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, दक्षिणी अमेरिका का 31.5 व्यक्ति वर्ग किलोमीटर, उत्तरी अमेरिका का 19.2 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ऑस्ट्रेलिया का 4.6 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। एंटार्क्टिक आपको पहले भी बताया था पिछली वीडियो में कि ये जनविहीन है, यानी यहाँ पर जनसंख्या निवास नहीं करती। और इस प्रकार से विश्व का जनसंख्या घनत्व है 13.7 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर। अब बात आती है कि जनसंख्या घनत्व हम क्यों पढ़ते हैं, क्यों निकालते हैं। तो किसी भी स्थान के संसाधनों पर वहाँ जनसंख्या का दबाव कितना है, ये कैलकुलेट करने के लिए ही जनसंख्या घनत्व निकाला जाता है। मान लीजिए 3 क्षेत्र हैं ये, यहाँ पर 500 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं, इस क्षेत्र में 100 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं और यहाँ सिर्फ 2 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। तो इसका अर्थ क्या हुआ कि यहाँ पर संसाधनों का पूरा विकास नहीं हो पाता, पूरा दोहन नहीं हो पाता, संसाधन यहाँ पर जनसंख्या की अपेक्षा ज़्यादा है, जबकि यहाँ पर संतुलित है जनसंख्या के हिसाब से और क्षेत्रफल के संसाधनों के हिसाब से यहाँ पर संतुलन पाया जाता है। और जबकि इतने ही एरिया के अंदर यहाँ पर 500 आदमी निवास करते हैं।
अतः यहाँ पर स्पष्ट है जनसंख्या का दबाव संसाधनों पर अधिक है। इसी प्रकार से अलग अलग उद्देश्यों के लिए अलग अलग विद्वानों द्वारा जनसंख्या घनत्व भी कई प्रकार से निकाला जाता है। जैसे गणितीय घनत्व, कुल जनसंख्या भाग में कुल क्षेत्रफल यानी कुल जनसंख्या को कुल क्षेत्रफल से भाग दे दिया जाता है। नंबर 2 कायिक घनत्व, कुल जनसंख्या को कुल कृषि भूमि से भाग दिया जाता है। आर्थिक घनत्व, कुल जनसंख्या को कुल संसाधनों से भाग दिया जाता है। कृषि घनत्व यानी कुल कृषक जनसंख्या को कुल कृषि भूमि से भाग दे दिया जाता है। पोषण घनत्व, कुल जनसंख्या को खाद्य फसलों के क्षेत्रफल द्वारा भाग दिया जाता है। और इसी प्रकार से ग्रामीण और नगरीय घनत्व तथा अधिवासीय घनत्व भी निकाला जाता है। लेकिन यहाँ हम दो ही जनसंख्या घनत्व के प्रकारों का विस्तार से वर्णन करेंगे। नंबर 1 है गणितीय घनत्व। यह घनत्व निकालने का, जनसंख्या घनत्व निकालने का सबसे सरल तरीका है और सबसे ज़्यादा प्रयोग किए जाने वाला तरीका है। इसका प्रयोग सबसे ज़्यादा अर्थशास्त्री और भूगोलवेत्ता करते हैं। इसमें कुल जनसंख्या को कुल क्षेत्रफल से भाग दे दिया जाता है, यानी जो गणितीय घनत्व है उसका सूत्र भी जनसंख्या घनत्व के सूत्र के जैसा ही है, लेकिन यह गणितीय घनत्व निकालने का जो तरीका है वो शुद्ध नहीं है, यानी इसमें कुछ कमियां हैं। क्या कमियां हैं कि जब बात करते हैं कुल क्षेत्रफल की, तो इसके अंदर बहुत सारे क्षेत्र ऐसे हैं जिनके ऊपर जनसंख्या निवास नहीं करती या जहां से जनसंख्या अपने पोषण के लिए किसी संसाधन का प्रयोग नहीं करती, जैसे कोई दलदल या पर्वत, पहाड़ी, घने वन, बंजर भूमि, कोई बड़ी झील आदि। इसलिए जनसंख्या घनत्व निकालने का यह सूत्र सरल है लेकिन शुद्ध नहीं है। नंबर 2 है कायिक घनत्व। इसमें कुल जनसंख्या को कुल कृषि भूमि से भाग दिया जाता है तो कायिक घनत्व निकलता है और यह जनसंख्या घनत्व निकालने का शुद्ध तरीका है क्योंकि इसके अंदर कुल क्षेत्रफल में से ये सारी चीजें निकाल दी जाती हैं, यानी ये सारे एरिया उस कुल क्षेत्र में से निकाल दिए जाते हैं और केवल शुद्ध कृषि भूमि कुल जनसंख्या को भाग दिया जाता है तो कायिक या पोषित घनत्व निकलता है, क्योंकि कृषि भूमि पर ही वहाँ की जनसंख्या निवास करती है, वहीं से वो अपना भरण पोषण के लिए पदार्थ प्राप्त करती है। इस प्रकार से जनसंख्या घनत्व के आधार पर देखें तो जनसंख्या का विश्व वितरण इस प्रकार से है कि विश्व की जनसंख्या को हम 3 भागों में बांटेंगे। नंबर 1 सघन जनसंख्या घनत्व वाले, विरल जनसंख्या वाले प्रदेश और नंबर 3 मध्यम जनसंख्या वाले प्रदेश। सघन जनसंख्या वाले प्रदेश जहां पर 200 से अधिक व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं उसे सघन जनसंख्या वाले प्रदेश कहेंगे। विश्व की लगभग 50% जनसंख्या विश्व के केवल 5% से भी कम भूभाग पर निवास करती है। और सघन जनसंख्या वाले प्रदेशों को भी हम आगे 3 क्षेत्रों में बांटते हैं। नंबर 1 है मानसूनी एशिया, नंबर 2 पश्चिमी यूरोप और नंबर 3 संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा के पूर्वी भाग। मानसूनी एशिया में वे सभी देश शामिल हैं जिनमें मानसून पवनों के द्वारा वर्षा होती है, जैसे जापान, दक्षिणी कोरिया, चीन, Vietnam, Laos, Bharat, Bangladesh, Pakistan, Sri Lanka, Indonesia, Singapore आदि। इन सभी देशों के अंदर जनसंख्या का सांद्रण या संकेंद्रण सघन पाया जाता है। क्यों पाया जाता है? क्योंकि ये सबसे पहले बसे हुए देश हैं। बहुत पुराने समय से यहाँ पर सभ्यता थी और मैदानी भाग अधिक होने के कारण तथा मानसूनी वर्षा के कारण भी यहाँ पर जनसंख्या का सांद्रण अधिक पाया जाता है। नंबर 2 है पश्चिमी यूरोप। पश्चिमी यूरोप यानी यूरोप महाद्वीप का सिर्फ पश्चिमी भाग, पूर्वी भाग इसमें शामिल नहीं है। पश्चिमी भाग में Norway, Sweden, Denmark, England, England से यहाँ पर France, Germany, Poland, Italy, Austria, Hungary आदि सभी देश शामिल हैं। यहाँ भी जनसंख्या घनत्व अत्यधिक पाया जाता है। इसका कारण है औद्योगिक क्रांति, क्योंकि औद्योगिक क्रांति सबसे पहले यूरोप में आई थी और इसी कारण विश्व के दूसरे देशों से लोग यहाँ पर प्रवास करके रोजगार की तलाश में आए और धीरे धीरे यहाँ पर जनसंख्या का घनत्व सघन होता चला गया। तीसरा भाग है कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका के पूर्वी भाग, यानी सिर्फ इस एरिया के अंदर, क्योंकि यहाँ यूरोप में जनसंख्या घनत्व अधिक हुआ तो यहाँ पर कृषि भूमि की कमी हुई और इन लोगों ने अटलांटिक महासागर को पार करके और अमेरिका के तटवर्ती भागों में जाकर अपना निवास स्थान बनाया। इसलिए कनाडा और संयुक्त राज्य अमेरिका के पूर्वी भागों में जनसंख्या घनत्व सघन पाया जाता है और यहीं पर इनके उद्योग धंधे भी ज़्यादातर डेवलप हुए हैं, विकसित हुए हैं। नंबर 2, विरल जनसंख्या वाले प्रदेश, जहां 10 से भी कम व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। यहाँ विश्व के 55% भूभाग पर विश्व की केवल 5% जनसंख्या निवास करती है। इनको भी 4 भागों में बांटकर देखते हैं। नंबर 1 है उष्ण मरुस्थल, नंबर 2 अति ठंडे प्रदेश, नंबर 3 ठंडे मरुस्थल व उच्च पर्वतीय प्रदेश और नंबर 4 है विषुवत रेखीय अक्षेत्र। देखते मानचित्र की सहायता से। उष्ण मरुस्थलों में सबसे बड़ा जो मरुस्थल है सहारा मरुस्थल, उसके बाद अरब का मरुस्थल, यहाँ दक्षिणी अफ्रीका के अंदर कालाहारी मरुस्थल, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया मरुस्थल, भारत का यहाँ थार मरुस्थल, और दक्षिणी अमेरिका में अटाकामा मरुस्थल। इन सभी मरुस्थलों के अंदर विश्व की बहुत कम या मिनिमम जनसंख्या निवास करती है, क्योंकि यहाँ पर गर्म जलवायु होने के साथ साथ यहाँ पर वर्षा का अभाव पाया जाता है, अति न्यून वर्षा होती है, इसलिए इन स्थानों पर जनसंख्या का घनत्व अति न्यून पाया जाता है। नंबर 2 है अति ठंडे प्रदेश, ध्रुवीय और उपध्रुवीय प्रदेश। ये उत्तरी ध्रुव के आसपास और दक्षिणी ध्रुव के आसपास वाले जो प्रदेश हैं, और साथ ही उपध्रुवीय यानी ध्रुवों के पास वाला जो एरिया है उनमें भी जनसंख्या बहुत कम पाई जाती है, जैसे ग्रीनलैंड, कनाडा का ऊपरी भाग, अलास्का और रूस का साइबेरिया वाला क्षेत्र, इनके अंदर जनसंख्या अति न्यून पाई जाती है। ग्रीनलैंड में तो एक व्यक्ति प्रति 50 वर्ग किलोमीटर में निवास करता है, इतनी न्यून जनसंख्या है, यानी 50 वर्ग किलोमीटर के अंदर एक व्यक्ति निवास करता है। इसी प्रकार से अलास्का के अंदर एक व्यक्ति प्रति 3 वर्ग किलोमीटर में निवास करता है। नंबर 3 है ठंडे मरुस्थल व उच्च पर्वतीय प्रदेश। ठंडे मरुस्थल दो प्रकार के हैं, उष्ण मरुस्थल और शीत मरुस्थल। उष्ण यानी जहाँ पर गर्मी है, गर्मी के कारण भूमि बंजर पाई जाती है, उसके अंदर कुछ भी पैदा नहीं होता। और इसी प्रकार से शीत मरुस्थल यानी जहाँ पर ठंड के कारण वनस्पति पैदा नहीं होती उसको शीत मरुस्थल कहेंगे। तो यहाँ पर गोबी मरुस्थल और तकला माकन ये चीन के अंदर, तो ये दोनों ही मरुस्थल शीत मरुस्थल में शामिल हैं। इसके अतिरिक्त जो पर्वत हैं, पर्वतों की चोटियों पर भी बर्फ जमी रहती है, वहाँ पर भी जो ग्लेशियर्स पाए जाते हैं वहाँ पर भी जनसंख्या अति न्यून या ना के बराबर है, जैसे हिमालय पर्वत, रॉकीज पर्वत और एंडीज पर्वत आदि। नंबर 4 है विषुवत रेखीय प्रदेश। ये विषुवत रेखा है यानी भूमध्य रेखा जो 0 डिग्री से जाती है। यहाँ पर भी जनसंख्या अति न्यून निवास करती है। पहली बात तो यहाँ पर भूभाग कम है, यहाँ पर तापमान और वर्षा का सारा साल अधिक रहने के कारण यहाँ पर महामारियाँ, बीमारियाँ अधिक फैलती हैं और इस कारण यहाँ जनसंख्या अति न्यून पाई जाती है। खासकर यहाँ पर अमेजन बेसिन और यहाँ पर कांगो बेसिन। नंबर 3 है मध्यम जनसंख्या वाले प्रदेश। ये इन दोनों प्रदेशों के बीच का स्थान है, यानी सघन जनसंख्या और विरल जनसंख्या के बीच वाले स्थान इस कैटेगरी के अंदर आते हैं, जहां पर 11 से 50 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करते हैं। इसमें मुख्य रूप से पश्चिमी चीन, ये चीन का पूर्वी भाग है जो कि सघन जनसंख्या वाला है, और ये इसका पश्चिमी भाग जो कि मध्यम जनसंख्या घनत्व में शामिल है। दक्षिणी भारत का भाग, म्यांमार, आदि इस भाग में आते हैं। यूरोप के पूर्वी यूरोपीय भाग मध्यम जनसंख्या घनत्व में शामिल है। संयुक्त राज्य अमेरिका के मध्य भाग तथा पश्चिमी भाग मध्यम जनसंख्या घनत्व में शामिल किए जाते हैं। इसके अतिरिक्त दक्षिणी अमेरिका और अफ्रीका के बहुत सारे देश भी मध्यम जनसंख्या में शामिल किए जाते हैं। तो ये हमने देखा यहाँ पर जनसंख्या घनत्व और जनसंख्या का विश्व वितरण।